जैस्री किष्णि जैस्री जादे नमस्कार दोस्तों मैं पंडित अमित मुशन मेरे यूट्यूब चनल स्री अक्षितो तरपन में आपका बहुत-बहुत स्वागत है साथियो आपको मैंने बहुत से उपाए पताए बहुत से जानकारिया दी अगर आपको पसंद आती है तो उन सब वीडियो को सेयर करते रहे तो लाइक करते रहे आज मैं आपके लिए खास जानकारी लेके आया हूँ वो है आप सब को ने सुना होगा कि बच्चों पर नजर का असर हो जल्दी होता है पूरी नजर लगना आपने बहुत-बहुत सुना होगा लेकिन जो आजगल की पीडि है वो इस सीज़ को नहीं मानती कि ये अंद विश्वास है लेकिन हमारे जो बुजुर्ग लोग थे व होती है लेकिन कई लोग नहीं मानते लेकिन जो मानते हैं उनको इस सीज़ पर पूरा विश्वास है कि ये चीज होती है और मैं भी मानता हूं कि ये चीज अवश्य होती है और इससे थुटकारा कैसे पास सकते हैं आपने कभी कभी देखा होगा कि बच्चा खेल रहा है और मित्रों ये नजर दोस माना जाता है जो किसी को भी नजर लग सकती है बच्चों पर नजर का जो दोश है वो ज्यादा होता है वो जल्दी से इस दोस से ग्रशित हो जाते हैं तो साथियों इसी चीज के बारे में आपको बताऊंगा बच्चों पर जो नजर दोस हैं वो कैसे उतारा जाए और जल्दी से उसे कैसे चुटकारा पाया जाए वो सब बाते में आपको बताऊंगा उससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन को अगस्य दमाएं लाइक और सेयर करना ना विशेष जानकारी बचों पर नजर दोस्त क्यों होता है बचे खेलते हैं खिल खिलाते हैं तो उस पर पूरी नजर लग जाती है नजर लगना एक ऐसी क्रिया है जो किसी को भी लग सकती है चाए बड़ा हो चाए छोटा हो चाए बुड़ा हो चाए जवान हो नजर लगना कोई बड़ी बात नहीं है किसी को भी लग सकती है ये आवसित नहीं कि भी नजर सत्रू की लगे ये कोई चलूरी नहीं है कि कोई किसी सत्रू की नजर लगे मित्रो नजर अपने परिवार वालों की भी लग सकती है अपने बडोसी की भी लग सकती है अपने घरवालों की भी लग सकती है अपनी नजर अपने को भी लग सकती है ऐसा विवर्णन आता है अब आप को ऐसा उपाए बता रहा हूं जिनकी मदद से आप बड़ी से बड़ी चाहे कितनी भी बड़ी नजर लगी हो चुटकियों में मुतर सकती है तो चलिए दोस्तों पहला उपाए है अगर आपका बच्चा नजर से ग्रसित है तो पहला उपाए आप ये करें कि रुई की एक लंबी बत्ती बनाना है फूल बत्ती नहीं जो लंबी बत्ती होती है वो बनाएं उसको सरसों के तेल में बिगो कर बच्चे के सर से यानि साथ बार घुमाना है साथ बार घुमाना कैसे है जो घड़ी घूमती है उसके विपरित इसामियाने उल्टा घुमाना है सीधा नहीं घुमाना है ऐसे साथ बार उल्टा घुमाएं उसको और साथ बार उल्टा घुमाने के बाद एकांत स्तान में कि शिकोने में जाकर उस ब वक्ति के अंदर से ऐसे बुंदे किर्टी रहेगी और उस बुंदों के साथ साथ ही उसकी नजर उतर जाएगी ये आप अपना के देख सकते हैं बड़ा ही कारगर उपाए है आप अपने बच्चों पे अगर नजर लगी है तो इस उपाए को अपनाएं दूसरा उपाए है द चाप को लेना है एक समचराई को लेकर बच्चे के सिर से उल्टा वैसे ही घुमाना है जैसे घड़ी घुमती है उसके विप्रित दिशा में साथ पर घुमाएं और उसे अगनी में डाल दें इससे बड़ी से बड़ी नजर लगी है तो भी वो दूर हो जाएगी तीसरे नंबर का उपाई है मित्रो किसी बच्चे को नजर लगने पर उसे अपने मकान की जो देहली जो होती है उस पर बैठा कर काली उड़त ले थोड़ा नमक और मिट्टी को बराबर मात्रा में लेकर और साथ बार वैसे ही उल्टा घुमाना है उसके उपर से साथ बार भुमाने के बाद उस मिट्टी को काली उड़त को और नमक को दक्षिन दिसा की तरफ अपने घर से बाहर दक्षिन दिसा में फैकते हैं उसके फैकने के साथ ही उस बच्चे की नजर उतर जाएगी और बच्चा बिलकुल स्वस्त हो जाएगा आप ये उपाई करक के देख सकते हैं चोथे नमर पे बड़ा ही कारगर उपाई है ये आप बच्चों के साथ बड़े व्यक्ति के उपर भी कर सकते हैं अगर बड़े व्यक्ति को नजर लगी है तो उस पे भी आजबा के देख सकते हैं इसमें आपको करना क्या है थोड़ी राई लेना है नमक प्याज के छिलके लेने हैं और सुखी लाल मिर्च लेना है और उसे अंगारों के उपर डालना है उन चारों चीज़ों को अंगारों पे डाल कर जो पीडित व्यक्ती हैं उसके सर के उपर से साथ बार वैसे ही उल्टा घुमाना है साथ बार भुमाने के बाद जो अंगारे हैं उनको पाहर भेंक देना है किसी खाली स्थान में यानि जहां पे कोई मकान नहीं हो या कोई जलने वाले चीज़ नहीं हो ऐसी जगे उस मिट्टी पे डाल दें लेकिन विसेश ध्यानिया रखें उन अंगारों को बुझाएं नही उनके उपर पाणी नहीं मिट्टी डाले ऐसी जालना है उनकारों को तो आप देखेंगे कि नजर तुरंट उतर जाएगी साथ योग ये बड़े ही तारगर उपाएं हैं अपने बच्चों पर करके देख सकते हैं अगर बच्चा नजर से गशित है तो उसको तुरंद होता है तो आप मेरे कोमेंट बक्ष में कोमेंट जरूर करें वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर करें और लाइक तो जरूर करते रहना चलता हूं फिर मिलूँगा ऐसी ही अच्छी जानकारी लेकर जैसे किश्मे जैसे इजाधी नमस्तकार